तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम H P T G T art commission के part-2 की। इससे पहले हमने इसके part-1 को डिस्कस कर लिया है। अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे भी देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दूसरे पार्ट को डिस्कस करते हैं। तो पहला प्रश्न है, तत्सम शब्द छांटिए। तो यहाँ पर बताना है कि यहाँ पर तत्सम शब्द कौन सा होगा। तो जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प बी, सूर्य। अगला प्रश्न है 118। तो प्रश्न पूछा गया है, पीठ दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो जो 118 का सही जवाब होगा तो वो होगा विकल्प ए, युद्ध से भाग जाना। विकल्प ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है 119, आस्वर कैसा है? तो बताना है कि जो यहाँ पर दिया गया है आस्वर, ये किस प्रकार का होगा या कैसा होगा। तो 119 का विकल्प सी बिल्कुल सही होगा, विवृत। अगला प्रश्न है 120। तो प्रश्न पूछा गया है, शब्द शक्ति के कितने प्रकार होते हैं? तो जो शब्द शक्ति के प्रकार होते हैं तो वो होते हैं 3 प्रकार के। 120 का बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है 121। तो प्रश्न है, आंख ना दीदा काड़े कसीदा। तो इसका जो सही लोकोक्ति का अर्थ होगा तो वो होगा 121 का सी, डींग मारना। सी बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 122। तो 122 में पूछा गया है, निहार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो जो निहार का सही शाब्दिक अर्थ होगा तो वो होगा विकल्प ए, ओस। एक निहार का ओस, विकल्प ए बिल्कुल सही है, 122 का ए। अगला प्रश्न है 123, तटस्थ का विलोम शब्द कौन सा होगा? तो जो 123 का सही जवाब होगा तो वो होगा विकल्प सी, पक्षपाती। अगला प्रश्न है 124। तो प्रश्न पूछा गया है, मोर का पर्यायवाची क्या होगा? तो 124 का विकल्प बी, कलापी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है 125। तो प्रश्न पूछा गया है, तिर्यक चिन्ह कौन सा होगा? तो विकल्पों में बताना है कि तिर्यक चिन्ह कौन सा होगा। तो 125 का विकल्प सी, ये तिर्यक चिन्ह कहा जाता है। अगला प्रश्न है 126। तो प्रश्न पूछा गया है, जिसने ऋण चुका दिया हो उसे क्या कहते हैं? तो 126 का सही जवाब होगा विकल्प ए, ऋण। तो विकल्प ए बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है 127। तो प्रश्न पूछा गया है, आजन्म में कौन सा समास होगा? तो जो आजन्म है इसमें समास के बारे में बताना है कि कौन सा होगा। तो 127 का सही जवाब होगा विकल्प डी, अव्ययीभाव। अगला प्रश्न है 128। तो पूछा गया है, मिठास में प्रत्यय कौन सा है? तो जो मिठास में प्रत्यय है तो 128 का सही जवाब होगा विकल्प बी, आस। मिठास में मिठास। अगला प्रश्न है 129, अध्यक्ष में उपसर्ग है। तो 129 का सही जवाब होगा विकल्प बी, अध्यक्ष में होगा अधि उपसर्ग।
तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, जो प्रत्यय होता है वो अंत में लगता है। जैसे यहाँ पर मिठास है, मिठास में जो आस की ध्वनि आ रही है उसमें जो आस है तो ये अंत में होता है, प्रत्यय अंत में होगा। जो उपसर्ग होता है वो आगे होता है। जैसे अधि यक्ष, जो अधि की ध्वनि आगे आ रही है तो ये याद रखना आपने, उपसर्ग आगे होता है और मिठास जो प्रत्यय ये अंत में होता है। अगला प्रश्न है 130। तो प्रश्न पूछा गया है, पावक का संधि विच्छेद क्या होगा? तो जो पावक का संधि विच्छेद होगा तो ये होगा विकल्प बी पौधन अक, पौधन अक, विकल्प बी बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है 131। तो जो मनु जमा अंतर का संधि क्या होगा या मनु धन अंतर का संधि क्या होगा? तो 131 का सही विकल्प होगा विकल्प सी मनवंतर। अगला प्रश्न है 132। तो प्रश्न है शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। तो बताना है कि निम्न में से कौन सा शुद्ध शब्द होगा। तो जो यहाँ पर सही होगा शब्द तो वो होगा विकल्प सी उज्ज्वल। उज्ज्वल में दो आधे ज आते हैं तो ये सही होगा। अगला प्रश्न है 133। तो प्रश्न है अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए या अशुद्ध शब्द को छांटिए। तो जो 133 का सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प बी बुद्धिमती, ये सही होगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है 134। तो प्रश्न है य का उच्चारण स्थान क्या है? तो बताना है य का उच्चारण स्थान क्या होगा। तो 134 का सही विकल्प होगा विकल्प सी तालव्य। अगला प्रश्न है 135। तो प्रश्न पूछा गया है श का व्यंजन कैसा व्यंजन है? जो श व्यंजन है ये कैसा व्यंजन है? तो 135 का सही विकल्प होगा विकल्प डी महाप्राण। अगला प्रश्न है 136। तो प्रश्न पूछा गया है तरंग का विशेषण है। तो जो तरंग का विशेषण होगा तो वो होगा विकल्प सी तरंगित। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे सेकंड पार्ट का भी समापन हो जाता है। जल्द ही हम आपके पास इसका तीसरा पार्ट लेके आएंगे। आप हमारे चैनल के साथ बनी रहिए। यहाँ पर आपको पूरा कमीशन का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा दिया जाएगा। तो ठीक है, यहाँ पर अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।